मैं सच कहूँगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा। वृक्ष लगाओ, देश बचाओ। मैं हूँ लालचंद सोनी, aajsubahtimes में आप सभी का स्वागत है। मेरा मिशन वृक्ष पेड़ पौधे लगाओ, अधिक से अधिक जो है इंसान की जीवन में खुशियाँ लाओ। अब 5 जून आने वाला है और आप सभी का हार्दिक स्वागत है कि पर्यावरण दिवस हम सब मनाएँगे बड़े धूमधाम के साथ, भारत समेत पूरी दुनिया मनाएगी। इसे देखते हुए ये लाखों लाखों करोड़ों की संख्या में पेड़ पौधे अधिक से अधिक लगाए जाएँगे। आप भी लगाइए, आइए संकल्प लीजिए कि पेड़ पौधे लगाइए। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल देश दुनिया तरह-तरह के संकट में जूझ रहा है। हम सबको शांति प्रिय प्यार मोहब्बत से कार्य करना चाहिए। इसी में मानवता है और इंसानियत भी है। देश अपना है, गगन अपना है, धरती अपना है, तो किस बात की डर है। जी हाँ, 5 जून विश्व पर्यावरण दिवस है। ध्यान है ना भाई, तो आप पहले से ही विचार बना लीजिए, क्योंकि 3 जून आज हो गया है। आज जो है बुधवार है और सभी से विनती है कि 2 दिन रह गया है और आप सभी बखूबी से मनाएँ पर्यावरण दिवस। आज जो है जिस तरह से लाखों करोड़ों की संख्या में पेड़ पौधे लगाए जाएँगे और तैयार भी हैं, और आप भी पेड़ पौधे लगाइए। मेरा जीवन शुद्ध हवा, पानी और शुद्ध वातावरण से ही यह टिका हुआ है। तो उठो, जागो, सुबह सुबह पार्कों में चलो और थोड़ा सा योगा कर लो और पेड़ पौधे भी वृक्ष लगाओ। जीवन में जो है आगे बढ़ने का एक अलग संकल्प और तरोताज़ा रहने का, स्वस्थ होने का अलग अंदाज मिलता है। अपना भारत प्राकृतिक वनस्पतियों का देश है, इसीलिए अधिक मात्रा में अनेक पहाड़ों के क्षेत्रों में वनस्पतियां ही वनस्पतियां मौजूद हैं। पानी हमारे देश को प्राकृतिक पेड़ पौधे, वृक्ष और बहुत सारे वनस्पतियां उपलब्ध होकर मानव की सेवा कर रही हैं और प्राकृतिक वृक्ष वातावरण की हवा आज मेरे पेड़ पौधे और वनस्पतियां कर रहे हैं। मैंने कहा कि मेरा भारत मेरी दुनिया बहुत महत्वपूर्ण है और भगवान भी मानव को समय-समय पर ध्यान देते हैं। अगर भगवान तो हमेशा मनुष्य के प्रति ध्यान देते ही हैं, यदि ध्यान ना देते तो हवा, पानी, धरती, अग्नि, खाना, फल, फ्रूट, सब्जियां, अनाज कहाँ से होते। यह सब कण-कण में विराजमान है हमारे भगवान, मौजूद हैं मेरे भगवान। तो समय-समय पर फल देते रहते हैं और मनुष्य के लिए रंग बिरंगी दुनिया, रंग बिरंगी धरती आप देख सकते हैं, सब उन्हीं की आशीर्वाद है। जो कुछ हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो हो बुरा हो रहा है वो भी अच्छा हो रहा है। प्रभु श्री भगवान जी तो हम सब में समाहित हैं। आपके लोग और दुनिया के तमाम मनुष्यों संकल्प के साथ रहना चाहिए कि मानव हमेशा इंसानियत के प्रति और सच्चाई के प्रति रहनी चाहिए। अच्छाई बुराई का जो है ध्यान रखना चाहिए। हमेशा आप जो है इंसानियत और मानवता एक बहुत बहुत बड़ी सेवा है। यदि आप जो है देखते हैं और सुनते हैं और इसे जजस करते हैं, तौलते हैं और मानवता के प्रति होनी चाहिए। हमेशा सच्चाई के प्रति ध्यान देनी चाहिए। सच्चाई हमारे लिए सबसे बड़ा महत्व है और सच्चा इंसान ही कभी मार नहीं खा सकता। इसलिए प्राकृतिक हमेशा समय समय पर बारिश होती है, समय समय पर जो है ठंडी होती है, समय समय पर गर्मी होती है, समय समय पर आप सारे जो है प्राकृतिक बदलते रहते हैं। तो इसलिए आप भी जिस आप जैसे भी हैं वैसे ही रहिए और आप अपने जगह पर सच्चाई और ईमानदारी का बहुत बड़ा मानवता लेकर आगे आइए। तो आइए हम सब संकल्प लें कि पाँच जून आने वाला है और इसमें लाखों करोड़ों की संख्या में सभी को जागरूक करें और पेड़ पौधे अधिक लगाएँ, क्योंकि हमारा मिशन ही पर्यावरण दिवस है और लाखों करोड़ों की संख्या में लोग विश्व दिवस मनाएँ और इसे जो है पेड़ पौधे अधिक से अधिक लगाने का सबसे बड़ा जो है हमारे भारत प्राकृतिक वनस्पतियों का देश है। इस देश में अधिक मात्रा में अनेक पहाड़ों क्षेत्रों में वनस्पतियाँ ही वनस्पतियाँ मौजूद रहती हैं, जिससे कि आपके सेवा में हमेशा प्राकृतिक जो है हमेशा तत्पर खड़ी रहती है और आपके सेवा में जैसे कि आम का फल लगता है तो आम जो है झुक जाता है, क्योंकि मनुष्य को सेवा करने के लिए, मनुष्य को खिलाने के लिए, और यदि फल नहीं रहता है तो टाइट रहती है डार। तो आप समझ जाए गए होंगे। हमेशा आप लचीले रहें, हमेशा आप जो है लिबरल रहें और हमेशा भगवान के प्रति श्रद्धा छोड़ें। भगवान के ऊपर ही सारे कुछ छोड़ देना चाहिए, क्योंकि हमारा देश दुनिया श्री राम पुरुषोत्तम जी का देश है और इसे अच्छी तरह से मानना चाहिए। भारत तपोस्थली देश है या तप कर कर ही इसे बचाया गया है। तप करने वाले हमारे बुजुर्ग, हमारे पूर्वज जैसे लोगों ने या तप कर कर ही आज हम सब उनकी धरती पर, उनके घर में रह रहे हैं। आज हम उनका, उन्हें हम आदर पूर्वक सत सत नमन करते हैं और इस पृथ्वी को बचाने के लिए, प्राकृतिक वातावरण को शुद्ध करने के लिए उनका सबसे बड़ा ध्यान यही रहा है। और हमारे जो पूर्वज थे तपोस्थली, जिसे हम कह सकते हैं कि तप का एक बहुत बड़ा विश्वास करते थे। गंगा माँ को लाने वाले राजा भगीरथ जी हमारे पूर्वज जिस तरह से देख।
बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, पेड़ पौधे अधिक से अधिक लगाओ, पानी को सेव करो, कूड़े।
नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और आइकॉन को ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।